नमस्कार दोस्तों आज हम देखेंगे इंप्रूवड CCB लोकों में A9 को अगर इमर्जेंसी पे रख दिया है या इमर्जेंसी ब्रेक लगाया उसको बोलते हैं इमर्जेंसी ओपरेशन कर दिया तो हमें क्या सावधानी रखनी है और दूसरा देखेंगे RS खोल दिया अलार्म chain pulling हो गया या किसी अन्यकारण से BP pressure drop हुआ अन्यकारण कुछ भी हो गया सकता pipe पट गया हो या train parting हो जो भी हुआ हो BP pressure drop हुआ इन तीनों का एक ही चीज कहा जाएगा तो ये होने पर हमें improved CC वाले लोकों में क्या करना है ताकि failure नहीं हो ये बहुत ध्यान देने वाली बात है क्योंकि इसमें ही failure पैदा हो जाता है इसलिए ध्यान पुरुक इसको याद कर लेना चाहिए और और भी दूसरे वीडियो देखने के लिए आप चैनल पे जाएए चैनल पे जाके प्लेइलिस्ट में जाएए और प्लेइलिस्ट में जो भी वीडियो आपको देखना हो दे सकते हैं और दोस्तों आडियो की खबरी एप को फॉलो करना न पुलें उसमें बहुत ही अच्छे अच्छे आडियो हैं तो आएए देखते हैं improved CCB लोकों में A9 से आपने इमरणनसीब लगा दिया तो अब क्या करना है अब जब आपने A9 को इमरणनसीब लगाया तो BP 0 हो जाएगा ठीक है अब BP जीरो हो गया अब क्या है कि वहाँ पे जो डिस्प्ले स्क्रीन है वहाँ में जो EBV की डिस्प्ले स्क्रीन है वहाँ मेसेज आएगा operator emergency please wait क्या आएगा operator emergency please wait वो बोलेगा wait करो याने कि ऐसा क्यों बोलना है क्योंकि हो सकता है आप उसको emergency पर रखके वापस normal run पर रख़दो तो तूरंत run पर नहीं रखना है वो computer ऐसा बोलना है थोड़ी देर इंतिजार कीजिए यानि कि उसको emergency पर ही रहने दीजिए जब थोड़ी देर रहने देंगे थोड़ी देर का मतलग क्या है दस से थोड़ा ज्यादा 10 सेकिंड कम से कम है तो जब आप रहने देंगे तो वहाँ पे आएगा okay to run BP target 0.0 ऐसा मैसेज आएगा वहाँ पे स्क्रीन पे जो छोटी से स्क्रीन है EBV की इमर्जनसी ब्रेकवाल EBV की जो स्क्रीन है वहाँ पे ओके यहाँ वह लिख दें ओके okay to run BP target 0.0 ऐसा लिखा हूँ आजाएगा ठीक है अब जब यह आजावे तब हमको A9 के हैंडल को फिर रन पर रखना उसके बाद रन पर रखेंगे अब क्या होगा का वहाँ पे धीरे धीरे जब रन पर रखोगे तब BP प्रेशर गेज में 5 केजी बनना शुरू हो जाएगा और जब 5 केजी बनना हो जाएगा और साथ में EBV की डिस्पले स्क्रीन पर मैसेज आजएगा OK to run BP target 5 केजी OK to run BP target जब 5 केजी आजाएगा तो फिर हमारा काम सही हो गया है अब ये आपने रख दिया और BP target पांच ये नहीं आया सपोस्पलो तो उसको फिर से emergency पे ले जाना है और कम से कम 10 सेकिंड रखके फिर से वापस वही किरिया दोहरानी पड़ेगी जब आप BP target 5-0 आजाता तो धीरे धीरे BP pressure पूरा आ जाएगा जब भी आप A9 से emergency operation करते हो तो ये वाला तरीका पूरा का पूरा आपको करना चाहिए अगर ये नहीं करोगे तो ये होगा गर यार BP pressure नहीं बन रहा और failure हो जाएगा ठीक है तो ये एक बात हो ही जब आप A9 से emergency को operation इमर्जेंसी पे रखते हो तब दूसरी बात है जब कभी RS वाल खोला है अलार्म chain pulling हो गया है या किसी अन्य कारण से BP pressure drop हुआ है तो क्या करना है तो जब भी ऐसा होता है तो यहां भी BP pressure zero हो जाएगा ठीक है या zero भी नहीं भी हुआ तो भी इसको zero की तरफ वो बढ़ रहा है कहने का मतलब कम हो गया तो EBV की display screen पर message क्या जाएगा जब अपने आप BP pressure drop होगा तब अलग message आएगा train line यानि कि पीछे से कहीं से BP इसको RS को भी पीछे कहीं मानते हैं क्योंकि वो direct BP pipe से जूड़ा हुआ है तो train line emergency put auto in emergency यानि कि आप A9 के handle को emergency पर रखो computer ऐसा बोल रहा है train line train की line में कहीं कई emergency हुई है BP pressure drop हुआ है इसलिए आप क्या करो इस handle को emergency पर रख दो अब यहाँ पर emergency penalty को reset करना है तो हमको क्या करना पड़ेगा इसको auto पर रखके 10 second तक वहाँ पर रखना पड़ेगा जब आप 10 second तक वहाँ पर रखोगे कम से कम 10 second है 10-15 second भी रख सकते हैं उसके बाद एक message आएगा जो message हमने यहाँ पर देखाता न okay to run bp target 0.0 यह message आ जाता है तब हम auto break handle को run पर लाएंगे जब यह message आ जाए तब हम run पर लाएंगे और run पर लाने के बाद में okay to run bp target 5 कैजी का message आ जाएगा यह भी लिख देता हूँ okay to run bp target 5.0 जब यह message आ जाएगा तो bp pressure धीरे धीरे बनना वापस start हो जाएगा और उसके बाद में अगर bp pressure बनना start यह target तो आ गया लेकिन bp pressure नहीं बन रहा है तो सुनी स्चित करो कि अपना जो यह rs वाल खोला है तो वो बंद ठीक से हुआ आगने वो इसको ठीक से बंद करो खुला है तो बंद कर दो और cp हुए तो उसको reset करो या किसी अन्य कारण से bp pressure drop हुआ है तो उसको attend करेंगे जब हम यह attend करेंगे तब वापस धीरे धीरे bp pressure आ जाएगा यह message सिर्फ target का आया कब इतना target है आपको bp pressure अब लाना है लेकिन यह तीनों message जो चीज हुई है उसको attend करेंगे तब यह pressure वापस पांच के जी आ जाएगा गड़ release होगी उसके बाद में वापस चला सकते हैं तो यह आज हमने देखा कि improved CCV वाले लोकों में A9 से emergency लगाने पर क्या करना है और पीछे train parting हो गया, cp हो गया या rs वाल खोल दिया तो आगे आपको क्या कारवाई करनी है यहाँ पे खेल पूर और लोकों के फैल होने का chances बना रहेगा तो इसको ध्यान में रखें याज कर लेए अच्छित्र और practical भी कर लेए ताकि आपको अच्छित्र मगज में बैड़ जाए धन्यवाद दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके अविश्य बताएं ताकि मैं और भी इ आतार हूं